आज में बनाने जा रहे हूं बहुत ही मज़ेदार घटा मेटा हैल्दी जूस इस जूस में शामिल जो अज्जा है वो है ग्रेफ्रूट और रेट स्वीट लाइम जिसको हम मुसंदी कहते हैं इमली का पानी फूटा वायट और पाइनअपल जूस स्वीट और तोड़ी सी खाली मेज और तोड़ा सा खाला धुक्त रेप्रूट के जूस पीने के फुवाईड वाइटमीन जी वाइटमीन ए वायटमीन रेटमीन बी और क्राइशन से पर पूर होता है आपके बिल्ड को मेरे को नजाम को मज़ी पहते बनाता है जान सरुदमा जैसे बुमादियों से मैफूज रखता है जिल्ड की इंफक्शन वाइरोस और मुठलफ जिस्म के बैच्छिया से मैफूज रखता है अधियों को मजबूत ही देता है और जोनों के दर दूर करता है और फ्रूट का जूस चल्बी बिगलाने के सास्ता तकावर भी दूर करता है फ्रूट को भी दो टुक्रों में कात लें दो टुक्रों में कातने के बाद साथ पे रखतें अब जो फ्रूट काते हैं इन सब का जूस निकालना है सबसे पहले आप दो अधर मुसंबी जो काती हो रहे हैं इनका जूस निकाले तूब लास बनाने के लिए दो मुसंबी काफी हो जाएंगे चूंकि इसमें हम ने इंडीका जूस भी शामल करना है वादमी और ग्रेप्फ जोट का भी जूज शामिल करना है म password करो जोट्ड़ कर दो करो डहे भया झाल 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 ग्लास ले ले इसमें सबसे पहले मुसंबी जूस यानि रैट लाइम जूस एड़ कर लें दोनु ग्लास में थोड़ा थोड़ा सा मुसंबी जूस टालिये फिर आप इसमें ग्रेफ्रूट का जूस एड़ करें झाल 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 फिर आप इसमें ग्रेफ्रूट का जूस एड़ करें ग्रेफ्रूट का जूस शामिल करने के बाद अब इसमें इमली का पानी एड़ करूंगी मैं अब इसमें मसिदार पाइनेपल जूस शामिल करना है जो मेरा फेवरिट है अब इसमें थोड़ी सी काली मैं जाइड करनी हैं और तोड़ा सा काला नमक मिक्स करना है याद रहे ये जूस फोरन पिया जाए वरना इसका जाईका करवा हो जाएगा क्योंकि ग्रेफ्रूट इसमें शामल किया गया है वो कुछ देर रखने पर ये करवा हो जाता है ले जनाब अब जबर देस्ट मज़ेदार रजीज घटा मीटा कलरफूल हेल्दी जूस तयार है प्लीज सब्सक्राइब लाइक और शेर दिस वीडियो तिक्यार थैंक्स वोचिंग